Everyone, welcome to beat the street. तो आज हम बात करने वाले हैं आखिरी अडानी ग्रुप की कंपनी जो कि है ADANI TRANSMISSION. इस वीडियो के साथ हम लोग इस वीडियो में आपको बताएंगे उसके क्वार्टर फोर रिजल्ट कैसे रहे, उसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स जो एफ वाई ट्वेंटी वन के लिए थे, उसके बिजनेस का एनालिसिस और पूरे fundamental research, technical analysis, share holding pattern, company business क्या करती है, कैसे करती है, मैनेजमेंट का कमेंट क्या है, आउटलुक क्या है, और साथ ही में इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन के कुछ ऑपरेशनल डेटा को डिस्कस करेंगे और करेंगे हम लोग जानेंगे पूरे कंपनी का ओवरव्यू। ये पूरा डीप इंसाइट रहेगा और साथ ही में हम लोग आपको यहाँ पे ये भी बताएंगे कि इसमें वैल्यूएशन सस्टेनेबल है या नहीं है, P ratio, P B ratio, डेप्ट, नेटवर्थ वगैरह सारी चीज़ें इस एक वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे। एंड में हम लोग आपको ये बताएंगे कि इसमें आपको क्या करना चाहिए, बाय करें, सेल करें या होल्ड करें, टारगेट प्राइस क्या होना चाहिए शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के लिए, ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू होने से पहले मैं मार्केट टिकर के बारे में बताना चाहूँगा, जो Telegram पे पहली बार ऐसी कोई चीज़ आ रही है। ये एक ऑटोमेटेड फीड के थ्रू अपडेटेड होता है। ये BEAT THE STREET का Telegram चैनल है, जहाँ पे सभी न्यूज़ सोर्सेज से हम लोग डायरेक्ट ऑटोमेटेड फीड यहाँ पे सॉफ्टवेयर के थ्रू यहाँ पे सारी खबरें बाजार की यहाँ पे अपडेट हो जाती है। अगर आप देखोगे कोई भी यहाँ पे खबर आती है, जैसे मान लीजिए आज एस बी आई लाइफ में ब्लॉक डील होती है, तो वो सारी खबर यहाँ पे आ जाती है और सभी बड़े न्यूज़ सोर्सेज से आ जाती है। उसी के अलावा यहाँ पे आपको ब्रोकरेज रिपोर्ट्स वगैरह, FUNDAMENTAL ANALYSIS वगैरह सारी चीज़ें मिल जाएगी। इस एक जगह के अलावा आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसी के अलावा यहाँ पे आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, BEAT THE STREET सर्च करें, नहीं तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन के थ्रू जा सकते हैं। बात करेंगे ADANI TRANSMISSION के रिजल्ट की। ओवरऑल रिजल्ट काफ़ी अच्छे रहे हैं और अगर आप देखोगे तो इस कारण यहाँ पे चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। अगर हम बात करें कैश प्रॉफिट, यहाँ पे अगर आप देखोगे एफ वाई ट्वेंटी वन के लिए फोर्टी फाइव परसेंट से बढ़ता है। पैट यहाँ पे बारह सौ नब्बे करोड़ का रहा, जो एटी टू परसेंट से बढ़ा है। और वहीं पे अगर आप देखोगे इस क्वार्टर के लिए यहाँ पे कैश प्रॉफिट जो है फिफ्टी वन परसेंट से बढ़ा और जो पैट है वो यहाँ पे three hundred thirty three percent से बढ़ा। ये सारा analysis Y on Y basis पे था। कैश प्रॉफिट का मतलब होता है यहाँ पे पैट में अगर जब आप डेप्रीसिएशन, इंटरेस्ट और डेप्रीसिएशन, अमोर्टाइजेशन वगैरह और एक्सेप्शनल लॉसेज और गेन्स वगैरह को यहाँ पे एडजस्ट करते हैं तो कैश प्रॉफिट आता है। वहीं पे अगर हम देखें यहाँ पे जो ट्रांसमिशन अवेलेबिलिटी है, बेसिकली ये काम क्या करती है, ये इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन का काम करती है, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन। ट्रांसमिशन का मतलब हुआ यहाँ पे मतलब ग्रिड से ले जाके यहाँ पे अपने घर तक इलेक्ट्रिसिटी लाना, उसको ट्रांसमिशन कहते हैं। और फिर यहाँ पे उसी का एक पार्ट होता है सभी घरों घरों में यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट करना। तो ये सारी चीज़ें ये लोग बिजनेस इनका मेन ये है। अगर आप देखोगे ट्रांसमिशन सिस्टम की अवेलेबिलिटी नाइन्टी नाइन परसेंट है, ये जितनी ज़्यादा होती है उतनी अच्छी बात है। यहाँ पे अगर आप देखोगे डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर नाइन्टी नाइन परसेंट सिस्टम रिलायबिलिटी है, मतलब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये ऑपरेशनल कंपनी की एफिशिएंसी बताता है। वहीं पे अगर आप देखोगे कलेक्शन एफिशिएंसी मोर देन हंड्रेड परसेंट रही है, लगभग करीबन एक सौ दो प्रतिशत रही है। कलेक्शन एफिशिएंसी का मतलब होता है कि मान लीजिए अगर अडानी को यहाँ पे इस क्वार्टर में सौ रुपये मांगने थे, ठीक है, तो उनको यहाँ पे कितने रुपए मिलते हैं, एक सौ दो, मतलब दो रुपये यहाँ पे पुराने लोगों ने अपना पैसा चुकाया है, तो जितने रुपए मांगते था उससे ज़्यादा यहाँ पे मिले हैं, ठीक है, जितने रुपए ड्यू होने वाले थे उससे ज़्यादा मिले।
Customer adoption of digital avenues, यहाँ पे कंपनी ने ई पेमेंट्स वगैरह चालू किया है और ई पेमेंट्स अब टोटल 61% है पूरे यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू का। वहीं पे फाइनेंशियल हाईलाइट्स की बात करें तो ऑलरेडी ये डिस्कस कर चुके हैं। कंसोलिडेटेड ईबिटा की बात करूँ तो यहाँ पे अगर आप देखोगे 4333 करोड़ है, जो कि 4% से बढ़ा है, बहुत ही फ्लैट ग्रोथ रही है। ट्रांसमिशन ईबिटा यहाँ पे 92% से बढ़ा, 92% मार्जिन के साथ 4% से बढ़ा है और डिस्ट्रीब्यूशन ईबिटा 5% से बढ़ा है। तो ओवरऑल ईबिटा के अंदर अगर आप देखोगे तो एक बहुत ही डिसेंट ग्रोथ है, बट यहाँ पे प्रॉफिट वगैरह के अंदर बहुत जोरदार ग्रोथ है। तो जनरली यहाँ पे अब क्या रहा होगा, कंपनी के कुछ अकाउंटिंग एडजस्टमेंट रहेंगे, एक्सेप्शनल गेन वगैरह, उसके कारण ये सारी चीज़ें दिख रही है। Q4 के अंदर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो कंसोलिडेटेड ईबिटा है वो 18% से बढ़ा, 1034 करोड़ रहा। वहीं पे पैट इस बार के लिए 257 करोड़ रुपीज़ रहा। वहीं पे अगर हम देखें तो यहाँ पे ट्रांसमिशन का जो ईबिटा है वो केवल 6% से बढ़ता है, बट डिस्ट्रीब्यूशन के ईबिटा में यहाँ पे 47% की ग्रोथ है। वहीं पे अगर आप देखोगे तो कंपनी को यहाँ पे एक रेगुलेटरी ऑर्डर मिला है और यहीं पे अगर आप एक फेवरेबल रेगुलेटरी ऑर्डर मिला है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, जिसका यहाँ पे एनुअल रिकरिंग बेनिफिट होगा। Q1 के अंदर अगर आप देखोगे, Q1 FY21 के अंदर अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे एनुअल रिकरिंग बेनिफिट होगा यहाँ पे 60 करोड़ रुपए का। तो ये सारी चीज़ें मतलब एक तरीके का एक्सेप्शनल आइटम मान सकते हो और ये सारी चीज़ें हैं। हाँ, अब ये सर्कु ये ये सर्किट किलोमीटर है, तो ये आप देख सकते हो, ये कुल मिला के डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसमिशन नेटवर्क कितना बनाया है कंपनी ने, 2536 किलोमीटर का यहाँ पे कंपनी ने नई लाइंस बिछाई थी। उसी के अलावा यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर बात करें तो कंपनी ने कितनी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन लॉस है जो इस बार बढ़ गया है, ये जितना ज़्यादा होता है उतना नुकसान होता है कंपनी को। यूनिट सोल्ड की बात करें अगर आप देखोगे तो 7169 यूनिट सोल्ड करी है, जो यहाँ पे पूरे साल में अगर आप देखते हो तो ये पिछले साल से डिक्रीज हुई है। कलेक्शन एफिशिएंसी जैसे कि मैं बताया था 100.6% की रहती है। और Q4 के अंदर अगर आप बात करते हो तो यहाँ पे 1756 किलोमीटर की यहाँ पे लाइंस बिछाई थी और जबकि Q4 FY20 में कुछ भी नहीं किया था। वहीं पे अगर आप देखोगे इस बार की जो कलेक्शन एफिशिएंसी है Q4 के अंदर 114% है और यूनिट सोल्ड जो है कंपनी की वो पिछले क्वार्टर से फ्लैट है, अगर थोड़ी सी बड़ी है। तो ये सारी चीज़ें थी। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पे फिनेंशियल हाईलाइट्स की, तो ये आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो फिनेंशियल हाईलाइट्स वगैरह जो हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। इस बार अगर आप देखते हैं तो ऑपरेशनल मार्जिन जो है वो 27% है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। अगर कंपनी का ऑपरेशनल मार्जिन बढ़ता है तो यहाँ पे एक अच्छी चीज़ है। वहीं पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन ईबिटा वगैरह जो अपन ने देखा, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वो तो उसमें प्रॉब्लम रही है, बट यहाँ पे ट्रांसमिशन के अंदर 92% के स्ट्रॉन्ग मार्जिन है। तो ये सारी चीज़ें थी। वहीं पे अगर आप देखते हैं, अगर हम बात करते हैं ये हमारा फिनेंशियल हाईलाइट्स जो कंसोलिडेटेड है, ये अगर आपका ईपीएस है तो 9 रुपये का ईपीएस है और अभी लगभग भाव चल रहा है इसका करीबन आप देखोगे तो ये बहुत ही हाई पी स्टॉक है। अगर इसका भाव है जो करीबन अभी चल रहा है 1175 के लगभग चल रहा है, तो इसको अगर आप 9 से डिवाइड करते हो तो आपका पी रेशो जो बैठेगा 1175 डिवाइड बाय 9, तो यहाँ पे 130 का पी आता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा हाई है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी। उसी के अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें जो कंपनी ने बताया है कि यहाँ पे लोअर पावर कंजप्शन के कारण इनका डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस कम रहा है और ये सारी चीज़ें हैं। और वहीं पे अगर आप देखोगे ऑपरेशनल रेवेन्यू जो है वो यहाँ पे अनअफेक्टेड रहा है। अदर की हाईलाइट्स क्या है, कंपनी ने एक यहाँ पे अभी एक ट्रांसमिशन कंपनी को एक्वायर किया है, उसी के अलावा एसएल प्रोजेक्ट से करा है और ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे ट्रेमेंडस ग्रोथ यहाँ पे कंपनी अपॉर्चुनिटी दिख रहा है। और वहीं पे अब गौतम अडानी और उन लोग ने क्या बोला है उनके यहाँ पे कमेंट्स को देख लेते हैं। तो अगर हम कमेंट्स देखेंगे तो कंपनी के जो चेयरमैन है गौतम अडानी ने बोला कि सौभाग्य जो गवर्नमेंट का इनिशिएटिव था उससे बहुत ही फ़ायदा मिलने वाला है। अगले आने वाले दो डिकेड यानी अगले 20 साल में कंपनी के यहाँ पे जो आउटलुक्स है वो बहुत ही पॉजिटिव इन्वेस्टर आउटलुक है। फिर जो कंपनी के सीईओ है उन्होंने बोला कि हम लोग ने दो एक्विजिशन किए जिसके कारण हमारी प्रेजेंस बढ़ गई है। हमारा जो टारगेट है बीस हज़ार किलोमीटर का यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन का जो टारगेट है सी के टी किलोमीटर वो 2022 तक करने का है और जो यहाँ पे हम लोग उसके यहाँ पे पाथ पे है। तो ये सारी चीज़ें थी। अब हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये पहले आप देख लीजिए, ये अडानी का पूरा स्ट्रक्चर है, ये कैसे काम करती है और वो सारी चीज़ें। अगर आप ये देखोगे तो ये एटी, एटी एल है जो इसके अंदर यहाँ पे 75% अगर आप देखोगे तो अडानी प्रमोटर्स का स्टेक है। टी एन डी बिजनेस मतलब बेसिकली ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। अगर आप देखोगे ट्रांसमिशन नेटवर्क के अंदर यहाँ पे जो ग्रोथ करी है, अगर आप देखोगे अभी टोटल यहाँ पे जो इन लोग के किल-, किलोमीटर्स है दो हज़ार बीस तक चौदह हज़ार आठ सौ आठ सौ सैंतीस किलोमीटर थे। जो यहाँ पे अगर इंडस्ट्री के अंदर आप देखोगे तो सेवन परसेंट की ग्रोथ हुई है किलोमीटर्स ट्रांसमिशन लाइन में, बट यहाँ पे इन लोग की जो ग्रोथ है वो ट्वेंटी वन परसेंट है, मतलब थ्री टाइम्स ज़्यादा है कंपनी की यहाँ पे जो ग्रोथ है वो थ्री टाइम्स ज़्यादा है ओवरऑल इंडस्ट्री ग्रोथ से। फिर वहीं पे अगर आप देखोगे तो कंपनी ये अलग अलग तरह के यहाँ पे कंपनी के काम है जहाँ जहाँ ये सारी चीज़ें होती है। अगर आप देखते हैं तो वहीं पे अगर हम बात करें अभी एक इंपॉर्टेंट चीज़ की, तो कंपनी का यहाँ पे प्रोफाइल अगर आप देखोगे तो ये कंपनी वही है जो यहाँ पे अडानी इलेक्ट्रिसिटी मुंबई लिमिटेड को ओन करती है। इनके टोटल 30 लाख यहाँ पे रिटेल कस्टमर्स हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो रेगुलेटेड असेट्स है बेसिकली 348 बिलियन की है, मतलब 348 अगर आप बिलियंस में मतलब एक बिलियन के अंदर 100 करोड़ रुपए होते हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे कंसेशन लाइफ जो है एवरेज यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो ट्रांसमिशन के लिए इकतीस साल और 17 साल के कॉन्ट्रैक्ट है, बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट का वो है। फिर वहीं पे कंपनी में दो तरह की एसेट्स होती है, आर ओ ए और टी बी एस सी बी का एसेट्स होती है, जिसका यहाँ पे रेशो दे रखा है। और वहीं पे जो ओवरऑल इबिटा मार्जिन है सबसे ज़्यादा ये लोग कमाते हैं 92% जो हम लोग ने बताया था। वहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये फुल्ली टैरिफ ऑर्डर जो है, अप्रूव टैरिफ ऑर्डर जो कितना है इन लोग को, तो यहाँ पे 123 बिलियन का अप्रूव टैरिफ ऑर्डर है। और इनकी ये जो रेटिंग है ये B B, B double A three की रेटिंग है और ये अगर आप देखते हैं तो ट्रिपल बी नेगेटिव भी बोल सकते हैं। अब ये पूरा ADANI TRANSMISSION का यहाँ पे स्ट्रक्चर है। देखिए कॉन्ट्रैक्टेड असेट क्या होती है, बेसिकली जो अडानी की खुद की नहीं है ना, ये वो वाली असेट्स है, और ये जो असेट्स है ये अडानी की खुद की असेट्स है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये सारी चीज़ें समझ सकते हैं। ओवरऑल यहाँ पे ये दो तरह के एसेट्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्टेड एसेट और आर ओ ए एसेट्स। तो ये सारी चीज़ें इसमें ज़्यादा हम लोग को समझने के लिए कुछ है नहीं। आप यहाँ पे ये कंपनी के अलग अलग बिजनेस है जो देख सकते हो, ये सारी चीज़ें हैं, इसमें ज़्यादा हम लोग के पास कुछ है नहीं, बस एक इन्फॉर्मेटिव पर्पज़ के लिए है। कॉन्ट्रैक्टेड एसेट्स यहाँ पे एट अ ग्लांस दे रखा है और इसमें हम लोग के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं।
समझने लायक। वहीं पे आर ओ एसेट्स के बारे में बता रखा है कंपनी काम कैसे करती है और ये सारा कैसे होता है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि एक एज ए शेयर होल्डर कुछ खास इंपैक्ट नहीं लाता है। वहीं पे अगर आप ट्रांसमिशन बिजनेस और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस की अवेलेबिलिटी और डिस्ट्रीब्यूशन कलेक्शन एफिशिएंसी पे हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे नेटवर्क स्ट्रेंथ कितनी हो गई है ट्रांसमिशन जो अभी अपन बात कर रहे थे ना बीस हज़ार किलोमीटर दो हज़ार बाईस तक करना है, उसमें से सत्रह हज़ार दो सौ छिहत्तर किलोमीटर इनके हो चुके हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे टोटल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर थ्री पॉइंट जीरो सिक्स कस्टमर है, बहुत ही फ्लैट ग्रोथ है पिछले साल से। और वहीं पे अगर आप देखोगे डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर ये supply reliability, unit sold, collection efficiency और रीपेमेंट, तो ये सारी चीज़ें, ये कुछ ऑपरेशनल की हाईलाइट्स होती हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। और वहीं पे ये बाकी और अदर ऑपरेशनल हाईलाइट्स है। अभी ये जो अवेलेबिलिटी वाले जो रेशोज है ये जितने ज़्यादा होते हैं उतनी अच्छी बात होती है। और वहीं पे ये कंज्यूमर बेस्ड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ई पेमेंट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कंपनी यहाँ पे बढ़ गया है, डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस सॉरी यहाँ पे बढ़ गए हैं। और वहीं पे कलेक्शन एफिशिएंसी इंक्रीज हो गई है। नंबर ऑफ कंपनीज अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सिग्निफिकेंट फॉल इन, यहाँ पे अगर आप देखोगे नंबर ऑफ यहाँ पे कंपनीज तो ये लोअर द बेटर, मतलब यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हाई कस्टमर सेटिस्फेक्शन है, इसका यही यहाँ पे सिंबल है। ओवरऑल यहाँ पे ये फाइनेंशियल हाईलाइट्स है जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और हम लोग जब क्यू ऑन क्यू एनालिसिस करेंगे तो ये सारी चीज़ें भी देखेंगे। अगर आप देखते हैं तो एबिटा के अंदर कैसे चेंजेस आए पूरे साल के अंदर, तो ये पूरा उसका चिट्टा बिट्टा है, कैसे कैसे कंपनी ने क्या क्या मेजर्स लिए जिसके कारण कंपनी का ये जो एबिटा है ये यहाँ पे सत्ताईस सौ सोलह करोड़ रुपए हो चुका है, जो पहले छब्बीस सौ सत्तावन करोड़ था। और वहीं पे ये मार्जिन है, ये ऑपरेटिंग एबिटा का है, ये रे-, ये रेवेन्यू का था और ये ऑपरेटिंग एबिटा, ऑपरेटिंग एबिटा का है, तो जिसके अंदर ये, ये सारी चीज़ें करी जिसके कारण कंपनी को यहाँ पे फ़ायदा मिला। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर हम बात करें कंपनी के यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटी बिजनेस की, ऊपर वाला जो था वो ट्रांसमिशन का था, ये डिस्ट्रीब्यूशन के लिए है। इसमें इस तरह के जो चेंजेस आए हैं वो ये सारी चीज़ें दिख रही है। अगर आप देखोगे तो इनका रेवेन्यू कम हो गया है क्योंकि कंपनी ने यहाँ पे थोड़े बहुत अपने बिजनेस वगैरह को यहाँ पे ये चेंजेस हैं, ये रेड वाले से यहाँ पे बिजनेस कम हुआ है, सेल ऑफ एनर्जी एडजस्टमेंट वगैरह और क्रॉस सब्सिडी चार्जेस वगैरह जो कंपनी पे लगाए गए थे। वहीं पे बैलेंस शीट की बात करें, कंपनी का जो कैश एबिटा अगर आप देखोगे तो एबिटा से कैश फ्लो कैसे आया है तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो। कंपनी का जो इंटरेस्ट एंड फाइनेंस कॉस्ट है उन्नीस सौ बत्तीस करोड़ का है। और वहीं पे अगर आप देखेंगे कंपनी ने जो डेप्ट का रिपेमेंट किया है वो थ्री फिफ्टी सिक्स करोड़ की डेप्ट का रिपेमेंट बताया है। अगर आप देखते हैं यहाँ पे जो कैश जनरेशन है वो यहाँ पे करीबन उन्नीस सौ अड़तीस है। उसी के अलावा अगर हम बात करते हैं डेप्ट का इवोल्यूशन, यहाँ पे एक जो इंपॉर्टेंट बात है कि हर बार जैसे हर कंपनी में होता है, ये इनकी जो डेप्ट है ना वो हर बार बढ़ती आती है। अगर आप देखोगे जो नेट डेप्ट है वो उन्नीस हज़ार, nineteen thousand four hundred thirty nine है, प्लस अगर आप ग्रॉस डेप्ट में अगर इसको ऐड कर देते हो तो ये बढ़ी हुई है। तो ओवरऑल आपका यहाँ पे डेप्ट के लेवल्स भी बढ़े हुए हैं। वहीं पे अगर हम बात करते हैं नेट डेप्ट का इवोल्यूशन कैसे कैसे हुआ है, कंपनी ने ये दो मेजर यहाँ पे डेप्ट अभी और बढ़ाई थी अपनी। और ये जो की रेशोज है, अगर आप देखोगे नेट डेप्ट टू ईबिटा का जो रेशो है ये 4.7 है, जो यहाँ पे बढ़ गया है। ये बढ़ना ही ख़राब होता है। डेप्ट टू सर्विस कवरेज रेशो जो होता है ये जितना ज़्यादा होता है उतनी अच्छी बात है। अगर हम देखेंगे तो ये यहाँ पे 2.0 हो चुका है। वहीं पे फिक्स्ड एसेट टर्नओवर रेशो अगर आप बात करते हैं ये जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा होगा, बट ये यहाँ पे लगभग फ्लैट है, 1.2 से 1.1 हुआ है। टोटल एक्सटर्नल डेप्ट टू नेटवर्थ ये कम होना चाहिए और यहाँ पे इनका बढ़ गया है क्योंकि इनकी डेप्ट बढ़ गई है। तो ये सारी चीज़ें थी। अगर हम बात करें यहाँ पे कंपनी के रीफाइनेंसिंग रिस्क वगैरह है, मतलब कंपनी के आने वाले टाइम में यहाँ पे कित अभी जो डेप्ट की मैच्योरिटी है ना वो कितनी है। अगर आप देखोगे एटी एटी सेवन परसेंट लोन जो है ना वो उन्हें पाँच साल के बाद चुकाने, ठीक है। उसी के अलावा जो कंपनी का डेप्ट प्रोफाइल है यूएस बॉन्ड से सेवेंटी फोर परसेंट है, लोन्स और एन सी डी से यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट है और एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरिंग से छः प्रतिशत है। वहीं पे या आप देख सकते हैं कंपनी का जो डेप्ट का कॉस्ट है, मतलब जो इंटरेस्ट लगता है वो 9.2 परसेंट रहा है, जो पिछली बार से कम हुआ है। और यही एक इंपॉर्टेंट बात थी जो यहाँ पे फाइनेंस कॉस्ट को कम कर रहा था। और अगर आप देखोगे तो 9.8 ईयर्स की यहाँ पे एवरेज डेप्ट की मैच्योरिटी है और ये सारी चीज़ें हैं। बात करेंगे कंपनी के यहाँ पे की फोकस एरियाज, ये बेसिकली कंपनी का आउटलुक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे F Y twenty one and beyond का, तो ये कंपनी का प्लान है। अगर हम देखें कंपनी का कैपेक्स प्लान है 95 बिलियन का, जो ए ई एम एल की यहाँ पे जो अडानी इलेक्ट्रिसिटी मुंबई लिमिटेड है उसका यहाँ पे एक्सपेंशन करेगी। एक्विजिशन न्यू लाइसेंस और फ्रेंचाइजी और P P triple P opportunities पे यहाँ पे कंपनी फोकस करेगी। स्ट्रॉन्ग ग्रोथ पोटेंशियल दिख रहा है टी बी सी बी बिजनेस में, और वहीं पे रोबस्ट यहाँ पे अंडर कंस्ट्रक्शन पाइपलाइन है 150 बिलियन की, जो अगर आप देखोगे मुंबई एच वी डी सी प्रोजेक्ट के लिए है। वहीं पे कैपिटल के लिए बोला है कंपनी ने यहाँ पे बताया कि यहाँ पे इलोंगेटेड मैच्योरिटी यहाँ पे हम लोग अचीव करना चाहते हैं। मतलब मान लीजिए अगर 10 साल की अभी एवरेज मैच्योरिटी है तो कंपनी का ये प्लान रहेगा अगले साल की उसे 12 साल की एवरेज मैच्योरिटी कर दी जाए। वहीं पे आईजी रेटिंग यानी इन्वेस्टमेंट ग्रेड रेटिंग मेंटेन करने का टारगेट है जो कि ऑलरेडी हो रही है। वहीं पे अगर हम बात करें कंपनी यहाँ पे बोल रही है कि कॉस्ट ऑफ डेप्ट को यहाँ पे रिड्यूस करना है, कॉस्ट ऑफ डेप्ट को यहाँ पे रिड्यूस करना है, ना कि डेप्ट को रिड्यूस करना है। और कंपनी का प्लान है मार्क्यू इन्वेस्टर्स यहाँ पे कंपनी लेके आएगी to set global corporate practices. Basically कुछ बड़े बड़े इन्वेस्टर्स आ सकते हैं। अगर आप देखोगे जैसे टोटल ने यहाँ पे Adani Green के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है और Adani Total Gas में कर रखा है, तो उस तरह का मेनली वही एक बड़ा इन्वेस्टर है जो यहाँ पे आता है, तो हो सकता है यहाँ पे ये इन्वेस्टर भी आ जाए, ऐसा कंपनी ने अभी बोला है, इस पर कुछ ओवरऑल क्लैरिटी नहीं है। वहीं पे कंपनी ने बोला है कि यहाँ पे 45 दिन में यहाँ पे डिस्कॉम्स को पे करना है और वो अभी भी लाइबल है। कंपनी का डेप्ट सर्विसिंग यहाँ पे जो लिक्विडिटी है वो यहाँ पे अगले 12 महीने के लिए ओवरऑल पूरी पैक्ड है, मतलब यहाँ पे कंपनी सक्षम है अपने आगे वाले इंटरेस्ट रेट पेमेंट्स करने के लिए। और ये सारी चीज़ें सफिशिएंट कैश बैलेंस है और वर्किंग कैपिटल लाइन्स है।
अगर हम बात करें यहाँ पे अभी ये ई एस जी फ्रेमवर्क है, बेसिकली ई एस जी फ्रेमवर्क मतलब यहाँ पे सी एस आर वगैरह रिलेटेड चीज़ें होती है जो एज ए इन्वेस्टर हमें कुछ खास नहीं देखना है, बट ठीक है अगर आप देख सकते हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। बट यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, ई एस जी का यहाँ पे अभी थोड़ा बहुत यहाँ पे बढ़ गया है। अगर आप देखोगे जो कंपनी E S G highly rated नहीं होती ना, तो यहाँ पे वो जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं ना, फॉरेन इन्वेस्टर्स, वो यहाँ पे फिर इन लोग को मना कर देते हैं कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट करने से। अभी हम लोग ने थोड़े टाइम पहले देखा था, तो यहाँ पे किसी भी अगर आप देखोगे तो जैसे आईटीसी है, उसका वर्ल्ड का जो अगर आप देखोगे टोबैको सेगमेंट के अंदर उसकी बेस्ट ई एस जी रेटिंग है। तो वो यहाँ पे जितनी अच्छी ई एस जी रेटिंग होती है ना, उतना यहाँ पे कंपनी अच्छा काम कर पाती है। तो ये सारी चीज़ें उतने बड़े इन्वेस्टर्स आते हैं। वहीं पे अगर हम देखेंगे यहाँ पे और क्या क्या चीज़ें हैं, ये अभी हमारा एनेक्सर आ गया, ये ट्रांसमिशन बिजनेस जो हम लोग ने ऑलरेडी डिस्कस किया था। अगर हम बात करें कंपनी के ओवरऑल यहाँ पे जो डिटेल फाइनेंशियल सेगमेंट की अगर बात करें फाइनेंशियल्स की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अभी हम लोग करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट एनालिसिस कि यहाँ पे Q4 में यहाँ पे कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया है वर्सेस यहाँ पे अगर आप देखोगे वाई ऑन वाई बेसिस पे, तो ये तो वाई ऑन वाई बेसिस पे ये हमारे लिए काम का नहीं है, ये हर बार कंपनी बताती है। हम लोग करेंगे Q four F Y twenty one को Q3 से। कंसोलिडेटेड की बात करें, अगर आप ये देखोगे तो ये वाला जो एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप देखोगे टोटल यहाँ पे जो रेवेन्यू है वो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो टोटल यहाँ पे जो अगर आप रेवेन्यू देखोगे तो ये कंपनी का पिछली बार से बढ़ा है। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इबिटा की बात करें तो इबिटा भी कंपनी का अगर आप देखते हो तो पिछली बार से कम हुआ है। वहीं पे यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इबिटा फ्रॉम ऑपरेशंस है, उसके बाद थोड़ी बहुत और चीज़ें ऐड करके ओवरऑल इबिटा अगर आप देखते हो तो यहाँ पे पिछली बार से कम हुआ है। तो इबिटा में यहाँ पे कम देखने को मिला है। वहीं पे जो कंपनी फाइनेंस कॉस्ट है वो यहाँ पे कंपनी की बढ़ गई है क्योंकि कंपनी का डेप्ट प्रोफाइल बढ़ गया था। और वहीं पे पैट की अगर बात करें तो दो सौ सत्तावन करोड़ का प्रॉफिट है जो पिछले साल से कम हुआ है। इसके पीछे यहाँ पे इंपॉर्टेंट रीजंस ये रहे हैं कि कंपनी का जो यहाँ पे डेप्ट का टैक्स वगैरह की जो कॉस्ट है वो ज़्यादा थी। उसी के अलावा यहाँ पे कंपनी को इस बार अगर हम देखेंगे तो फाइनेंस कॉस्ट जो है वो ज़्यादा देनी पड़ी है, जो यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे चीज़ों को इम्पैक्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें थी। अगर आप देखना चाहते हैं तो ये सारे यहाँ पे जो झमेले थे इनके कारण यहाँ पे कंपनी को, जैसे कि अगर आप देखोगे ना तो अदर इनकम में 149 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है, तो जिस कारण बहुत बड़ा इम्पैक्ट आया है। वहीं पे अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें थी। और करंट टैक्स के अंदर भी अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे कंपनी ने कुछ रिवर्सल्स किए हैं जो यहाँ पे Q3 से ज़्यादा यहाँ पे कंपनी का ओवरऑल यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन बन गया है। तो ये सारी चीज़ें थी जो यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे अकाउंटिंग एडजस्टमेंट के कारण प्रॉफिट कम हुआ है और यहीं पे ऑपरेशनली कंपनी ने ओवरऑल एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस दी है। तो ये सारी चीज़ें थी। ये आप अगर आप देखोगे तो कंपनी का यहाँ पे ओवरऑल रेटिंग है, ये आप देख सकते हो कंपनी की कैसे कैसे तरह की अलग अलग तरह की जो रेटिंग्स है तो यहाँ पे है जो हम लोग बता चुके थे लगभग ट्रिपल बी रेटिंग्स है। फिर वहीं पे ये कंपनी की सारी सब्सिडरीज की लिस्ट है जिसके अंदर कितना कितना स्टेक है और क्या क्या काम करती है, किधर किधर है, ये वो सारी चीज़ें हैं।
ठीक है, फिर अगर आप बात करते हो तो ये कंपनी का ओवरऑल ये ऑपरेशनल सबसे इंपॉर्टेंट प्रोफाइल है कि कितने कस्टमर हैं अगर आप देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर, और कितनी किलोमीटर्स की लाइंस है, ये सारी चीज़ें हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे ये कंपनी के ऑपरेटिंग एसेट्स हैं जिनमें यहाँ पे बिजनेस हो रहा है, और वहीं पे अगर आप देखोगे ये रिसेंटली ऑपरेटिंग एसेट्स हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर हम बात करें, अगर अभी अंडर कंस्ट्रक्शन जो एसेट्स हैं वो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप देखोगे तो अंडर कंस्ट्रक्शन इनमें से कितनी कितनी है तो वो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो अभी मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि ये जो सारी चीज़ें हैं ना, अंडर कंस्ट्रक्शन से अभी कोई भी पैसा कंपनी कमा नहीं रही है। ये कंपनी के लिए यहाँ पे अभी ओवरऑल बिजनेस में यहाँ पे कंपनी को इसमें इन्वेस्ट करना पड़ता है, और यहाँ पे फिक्स्ड कॉस्ट वगैरह जो होती है वो ज़्यादा होती है। अभी इससे कंपनी ओवरऑल कुछ अर्निंग नहीं कर रही है। ठीक है, तो ये बेसिकली ऑपरेटिंग असेट्स थी, ये न्यूली ऑपरेटिंग असेट्स थी, और ये अंडर यहाँ पे अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो ओवरऑल ये अभी कंपनी के पास इतनी एसेट्स और हैं जिनका अभी रेवेन्यू आना बाकी है। तो इसलिए यहाँ पे जो कंपनी की ये सब एसेट्स जब आएंगी तो ये कंपनी ने टारगेट भी दिया है कि कितना कितना होगा। अगर आप देखते हो तो यहाँ पे एसेट बेस वगैरह कंपनी ने दिया है, और यहाँ पे कंसेशन लाइफ वगैरह है, और ये सारी चीज़ें। बट कंपनी ने ये नहीं बताया कि ओवरऑल रेवेन्यू बेस कितना बढ़ेगा। बट यहाँ पे ओवरऑल ये सारी चीज़ें हैं जो ये जब एसेट्स जब चालू हो जाएंगी, ये सारी टाइमलाइंस है, अगर ये जब चालू होती है तो कंपनी का रेवेन्यू और यहाँ पे बढ़ेगा। तो ये ओवरऑल यहाँ पे चीज़ें थी। बात करें अगर हम कंपनी के यहाँ पे नेटवर्थ की, तो यहाँ पे नेटवर्थ भी देख लेते हैं हम लोग क्या क्या है नेटवर्थ और प्राइस टू बुक रेशो। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो नेटवर्थ है आठ हज़ार नौ सौ उन्नीस करोड़, और यहाँ पे जो मार्केट कैप है एक लाख तेईस हज़ार करोड़। तो प्राइस टू बुक रेशो आता है थर्टीन पॉइंट नाइन, जो कि थोड़ा हाई है। और वहीं पे ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री यहाँ पे कंपनी का अगर आप देखोगे तो ईवी टू इबिटा रेशो है। मतलब मैं अगर आप सिंपल चीज़ बताऊँ आपको तो आप अस्सी रुपये की जिसकी शेयर की वर्थ है उसके लिए आप दे रहे हो ग्यारह सौ छब्बीस करोड़। ये इनकी असेट्स की वर्थ है, नेट असेट्स की जो बुक वैल्यू है उसको जब आप टोटल शेयर से डिवाइड करते हो तो एटी वन रुपीज़ आता है। ओवरऑल यहाँ पे जो पी रेशो मैंने आपको बताया था वो थोड़ा हाई है और ये सारी चीज़ें हैं। बट यहाँ पे जो अभी भाव चल रहा है, लगभग जो अपना भाव चल रहा है करीबन ग्यारह सौ छब्बीस का, तो जो जो भी लोग यहाँ पे शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए अगर रिजल्ट के हिसाब से लिया था तो आज अपना एक बार शेयर एग्जिट कर सकते हैं। ग्यारह सौ तीस या ग्यारह सौ पचास तक के लिए आप लेवल्स देख सकते हैं। बाकी मैं बोलूँगा ग्यारह सौ छब्बीस करंट प्राइस पे भी आप कर सकते हैं। ऑलरेडी शेयर चार परसेंट भाग चुका है, बट ओवरऑल रिजल्ट ठीक ठीक ही है, कोई ज़्यादा ऐसा है नहीं, वैल्यूएशन थोड़े पीक है। लॉन्ग टर्म वाले भी अगर जिन लोग को अच्छा पैसा बन गया है तो एक बार आप अपना अपना यहाँ पे स्टेक बेच दीजिए और अपने शेयर बेच दीजिए, क्योंकि अभी लॉकडाउन के कारण ये जो इलेक्ट्रिसिटी डिमांड है वो कम हो जाएगी और ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस यहाँ पे कम हो जाएगा अगर आप बात करें इंडस्ट्रीज़ का। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो ये अभी क्यू वन को अफेक्ट ज़रूर करेगा। और वहीं पे अगर आप बात करते हो कंपनी के यहाँ पे क्वार्टरली अगर आपको कंपनी का बिजनेस देखना है तो कंपनी ने कैसे कैसे परफॉर्म किया है। छः सौ इक्कीस करोड़ का रेवेन्यू जहाँ पहले तीन हज़ार करोड़ हुआ था वो अब सत्ताईस सौ करोड़ हुआ है। तो ये सारा कंपनी का पिछले सात आठ क्वार्टर का चट्टा बिट्टा है। और वहीं पे आप पैट देखोगे तो कंपनी का लगातार पैट यहाँ पे बढ़ता आया है, बट यहाँ पे अभी भी जो पिछली बार तीन सौ पचानवे करोड़ का प्रॉफिट था वो अभी यहाँ पे दो सौ अड़तीस करोड़ का हो गया, जो मैंने बताया था कि बेसिकली टैक्स रिलेटेड और कुछ अकाउंटिंग रिलेटेड एडजस्टमेंट है। वहीं पे मार्च इक्कीस में ओवरऑल यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट बढ़ा है और वो सारी अच्छी चीज़ें हैं।
बात करेंगे कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न में, जहाँ पे मैक्सिमम स्टेक यहाँ पे 74% जो हो सकता है, लगभग 75% अलाउड होता है, वो यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर्स के पास है। डी I Is में अगर अपन बात करते हैं तो लगभग वही डी I Is होते हैं जो हर बार अडानी ग्रुप की कंपनीज में होते हैं। इलारा अपॉर्चुनिटीज़ फंड वगैरह, क्रेस्टा, अल्बुला, ए पी एम एस, हम लोग ने बाकी सारे पिछली बार के जितने भी पांचों कंपनी हैं अडानी की, उनमें यही सारे इन्वेस्टर्स होते हैं और ये कोई बड़े इन्वेस्टर नहीं है, पहले ही मैं बता चुका हूँ। इन लोग का लगभग 90% से भी ज़्यादा पैसा अडानी की कंपनीज में लगा हुआ है और उसके अलावा ये कोई बड़ा इन्वेस्टर नहीं है, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। नॉर्मली अगर कोई बड़ा इन्वेस्टर होता और वो यहाँ पे डाइवर्सिफाइड बिजनेस में रहता, ठीक है, बट उनने सारा पैसा यहाँ पे अडानी में लगा रखा है, मतलब कुछ ना कुछ अंदर गड़बड़ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आप ये मत कभी देखिएगा कि अडानी के अंदर अगर यहाँ पे प्रमोटर्स का, प्रमोटर्स के अलावा एफ आई ए का स्टेक बढ़ रहा है तो अच्छी बात है। देखिए, हमेशा मैं बोलता हूँ इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग पैटर्न और शेयर ट्रेडिंग को कभी भी यहाँ पे अपने आप को कॉपी नहीं करना चाहिए। वो करोड़ों का बिजनेस करते हैं और अपन कुछ हज़ारों और लाखों में बिजनेस करते हैं। उनको छोटी मोटी चंपत लग गई तो अपने को कभी फ़र्क, उनको फ़र्क भी नहीं पड़ता है, बट अपने एक बार का ऐसा नुकसान होता है कि अपने को ट्रेडिंग ही बंद करनी पड़ती है। डी I Is की बात करें, डी I Is ने अपना स्टेक कम किया है ओवरऑल, क्योंकि प्रॉफिट यहाँ पे बुकिंग करने के लिए। बाकी अगर आप देखेंगे पब्लिक शेयर होल्डिंग, यहाँ पे पब्लिक शेयर होल्डिंग भी कम हुई है, क्योंकि ओवरऑल यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एफ I I ने अपना स्टेक बढ़ाया है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ओवरऑल ये हमारा एनालिसिस था। बाकी अगर आप देखते हो यहाँ पे ओवरऑल कंपनी के, यहाँ पे अगर आप देखना चाहते हैं कि यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस क्या है, तो टेक्निकली यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है, क्योंकि यहाँ पे अभी जो ये 4-5 प्रतिशत की तेज़ी आई है, इसके साथ यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे मोमेंटम चल रहा है। वहीं पे अगर आप देखोगे तो ये ओवरबॉट जोन में आ चुका है, तो मतलब थोड़ी बहुत यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। डिलीवरी वॉल्यूम थोड़ा हाई था, बट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आपको एक बार यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए। ओवरऑल जो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सारे तरह के रेजिस्टेंस लेवल को यहाँ पे कंपनी ने क्रॉस किया है, बट मैं फिर भी आपको बोलूँगा कि एक बार अपने को यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए और यहाँ पे short term long term investors को एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए और यहाँ पे कुछ अच्छी कंपनियों में लेना चाहिए। इसकी वैल्यूएशन थोड़ी ज़्यादा है जो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। आप टाटा पावर जैसी कंपनीज़ में जा सकते हैं, तो जो हम लोग ने कल भी बताया था Adani Power की वीडियो में कि वो क्या कितनी अच्छी कंपनी है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ओवरऑल मेरी राय रहेगी कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बेच दें और किसी भी तरह का अभी इस भाव पे ना खरीदें, क्योंकि यहाँ पे अभी भी ये जो है शेयर थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिखाएगा पोस्ट यहाँ पे रिजल्ट रैली के बाद। ये था हमारा पूरा एनालिसिस। आज हम लोग ने सारी चीज़ें जानी ADANI TRANSMISSION के बारे में, कंपनी क्या करती है, कैसे करती है और कंपनी का बिजनेस कैसे चल रहा है, operational, financial matrix, share holding pattern, technical analysis, साथ ही में स्टॉक टिप्स और स्टॉक एनालिसिस, सारी चीज़ें हम लोग ने आपको बता दी है। और अगर आपने बाकी पांचों अडानी ग्रुप की कंपनीज का नहीं देखा है तो आप आई बटन दबाएं और वहाँ पे आप देख सकते हैं। ओवरऑल हम लोग ये आज सारे वीडियोस Telegram पे और Twitter पे भी डाल देंगे, तो आप हमें वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे पांचों छः की छः अडानी ग्रुप की जो कंपनीज है उनका हम लोग ने जो अभी लेटेस्ट यहाँ पे फाइनेंशियल और FUNDAMENTAL ANALYSIS किया है वो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं और उसका हम लोग सारा लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे, तो आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर कीजिए वीडियो सभी ADANI TRANSMISSION के शेयर होल्डर्स के साथ।